Budha baap और बेटे का ऐसा केस जिसे सुनकर जज साहब के आंखों में भी आंसू आ गए। एक बूढ़ा आदमी अदालत में दाखिल हुआ ताकि अपने बेटे की शिकायत कर सके। जज साहब ने पूछा, आपको अपने बेटे से क्या शिकायत है? Budha baap ने कहा, मैं अपने बेटे से उसकी हैसियत के हिसाब से हर महीने का खर्च मांगना चाहता हूँ। जज साहब ने कहा, यह तो आपका हक है, इसमें कोई सुनवाई की ज़रूरत नहीं है। आपके बेटे को वैसे भी आपको हर महीने खर्च देना ही चाहिए। बाप ने कहा, मैं बहुत मालदार हूँ और मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं अपने बेटे से हर महीने खर्चा लेना चाहता हूँ, चाहे वो कम ही क्यों ना हो। जज साहब आश्चर्यचकित होकर बाप से कहने लगे, अगर आप इतने मालदार हैं तो आपको अपने बेटे के पैसों की क्या ज़रूरत है? बाप ने अपने बेटे का नाम और पता देते हुए जज साहब से कहा, आप मेरे बेटे को अदालत में बुलाएंगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा। जब बेटा अदालत में आया तो जज साहब ने बेटे से कहा कि आपके पिता आपसे हर महीना खर्चा चाहते हैं, चाहे वो कम ही क्यों न हो। बेटा भी जज साहब की बात सुनकर आश्चर्यचकित होकर कहने लगा, मेरे पिता तो बहुत मालदार हैं, उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं है, फिर उन्हें मेरे पैसों की क्या ज़रूरत है? जज साहब ने कहा, यह तुम्हारे पिता की मांग है और वह अपने मांग में स्वतंत्र है। पिता ने जज साहब से कहा, जज साहब, आप मेरे बेटे से कहिए कि वह हर माह मुझे सिर्फ सौ रुपये दे, लेकिन शर्त यह है कि वो पैसे मुझे अपने हाथों से दे और वो पैसे देने में बिल्कुल भी देरी नहीं होनी चाहिए। जज साहब ने कहा, बिल्कुल ऐसा ही होगा। फिर जज साहब ने बूढ़े आदमी के बेटे से कहा कि तुम अपने पिता को हर महीने सौ रुपये बिना देरी के उनके हाथों में दे दिया करना, यह अदालत तुम्हें हुक्म देती है। मुकदमा खत्म होने के बाद जज साहब पिता को अपने पास बुलाते हैं। उन्होंने बूढ़े आदमी से पूछा कि अगर आप बुरा ना मानो तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। आपने बेटे के खिलाफ यह केस क्यों किया जबकि आप मालदार हैं और अपने बेटे से बहुत ही छोटी सी कीमत की मांग की है? बूढ़े आदमी ने रोते हुए कहा, जज साहब, मैं अपने बेटे का चेहरा देखने के लिए भी तरस गया था। वह अपने कामों में इतना व्यस्त रहता है कि एक ज़माना गुजर गया उससे मिले हुए और ना जाने कितना वक्त गुजर गया कि मैंने अपने बेटे से बात नहीं की, ना सामने बैठकर और ना ही मोबाइल पर। मुझे अपने बेटे से बहुत मोहब्बत है।
इसलिए मैंने उस पर यह केस कर दिया ताकि हर माह ही सही, कम से कम वह मेरे सामने तो आ जाया करेगा। मैं उसे देखकर खुश हो लिया करूँगा। बूढ़े पिता की बात सुनकर जज साहब की आंखों में आंसू आ गए। जज साहब ने कहा कि अगर आप यह बात मुझे पहले ही बता देते तो मैं आपके बेटे को आपको नज़रअंदाज करने और आपका ख्याल न रखने के जुर्म में सज़ा भी दिलवा देता। बूढ़े पिता ने जज साहब की ओर मुस्कुराकर देखते हुए कहा, अगर आप मेरे बेटे को सज़ा दिलवा देते तो यह मेरे लिए बहुत ही दुख की बात होती, क्योंकि मैं सच में अपने बेटे से बहुत मोहब्बत करता हूँ और मैं ये हरगिज़ नहीं चाहूँगा कि मेरी वजह से उसे कोई सज़ा मिले या उसे कोई तकलीफ़ पहुँचे। काश कि बच्चों को यह पता चल जाए कि उनके माता पिता उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, वक्त रहते वो उनकी बात को समझ पाए। आशा करती हूँ कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और इस कहानी पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।